हलो फ्रेंज निलीमा क्रिशन में आपका फिरसे स्वागत है आज मैं आपको ये फ्लावर शिप डॉरमेट बनाना बताऊंगी इसे बनाना बहुत ही आसान है इसे मैं आज आपको 36 फंदे से बनाना बताऊंगी अगर आप पुराने चुननी ये साड़ी से भी बना रहे हैं त साड़ी से बना रहे हैं तो आप 7 नंबर 8 नंबर 9 नंबर कोई भी सिलाई से बनाएंगे तो बन जाएगा इसली तो चलिए देख लेते कैसे बना हुआ है तो जैसा कि देख रहे हैं आप इसमें तीन कलर से में बनाई हूं तो सबसे पहले ब्लू कलर है तो इसमें ब्लू कल तरह से इस तरह से फिर से नॉट लेंगे चोटा वाला दागा से इस तरह से लपेटेंगे और फिर इसे खीच देंगे इस तरह से इसमें बारा फंदा हम लोग ले लेते हैं अब इसी तरह से यह पीले रंग के धागे से भी बारा फंदा ले लेते हैं इसमें 36 फंदे लेंगे इसी तरह से तीन रंगों से बारा बारा फंदे ले लेंगे जहां पर जो जैसा कलर आपको रखना है उसी साब से तो जैसा कि इस डिजाइन में है मैं वैसे ही इसमें कलर रख रहे हूँ इसी तरह से फंदे ले लेते हैं सारे तो देखिए फ्रेंस इसमें 36 फंदे ले लिए हैं बारा बारा फंदे करके इसे तीन हिस्सों में बाट लिया है अब देखिए जैसा डिजाइन में किया गया है इसकी सुरुवात यहां से ही है और यहां से फिर फंदे बढ़े हुए हैं तो इसी तरह से इसमें भी हम लोग बढ़ाएंगे तो देखिए जो पहला फंदा है उस इसको दो बार ब्लब करके यहां पर हम भी और भी चम्ड बढ़ाएंगे उस तरह से फिर इद रगा सामें ले आएंगे और यहां से सब को ओल्टा बिन्ते जाएंगे यह जिस तरफ हम लोगे बिन रहा है यह वालप साइड इसका उल्टा साइड बनेगा और यह इसका सीधा साइड बनेगा तो जहाँ पर जो जैसा कलर है वैसे बिन लेते हैं अभी यहाँ पर यहाँ तक बिनते हैं परपल कलर से यह देखिए यहां पर आ गया है जब हम लोग येलो कलर से बिनना शुरू करेंगे तो ये दूनों धागे कुछ तरह से क्रॉस कर देंगे और इसे बाकी फंदों को बिन लेंगे यह देखिए आगे वी तिसरा तलर भी सितर से क्रोस करके जोड़ लेंगे यह देखिए बिनते व्यांत में आ गये हैं यह जो दो फंदा है इसे बिना वुने छोड़ देंगे यह दागा उल्टे साइड कर देंगे जो कि इसका सीधा साइड बन रहा है इस तरफ से जहां पर जो जैसा कलर है वैसे ही बिनेंगे यह देखिए ब्लू वाले सारे बिन लेते हैं उल्टा उल्टा यह देखिए यह यलो वाले धागी बिनने हैं तो क्या करेंगे जो ब्लू वाला धागा है इसको उल्टे साइड कर देंगे और इसे अच्छे से खीच लेंगे और इसे यहां पर फिर क्रॉस करके यह ले आए पर इस तरह से बिनेंगे यहां पर इसी तरह से धागे को सीधी साइड से इसी तरह से धागे को उल्टे साइड में ले जाके क्रोस कराके फिर से सामने आके इस तरह से बिनना है अगर आप दोनों धागे इस तरह ला करके बिनेंगे तो यहां इसके फिनिसिन नहीं आएगे औ तक भिन लेते हैं मैं निखिंटेम फिर से उपरी इस साइड में आ गया है फिर सिह यहां पर ऐकन बढ़ाएंगे और फिर से बाकि फंदों को चैसे जो कपरेतों जहीं जिसी तरह से यहां पर दोपन बना पूनेय छोड़ेंगे इसी तरह से आज ये एक लाइन बना है और कि कैसे करना देखिए बढ़ाते हुए यहां पर भी पाच फंदा बढ़ा चुके हैं इस तरह से यहां पर पाच लाइन बना हुआ है देखिए एक दो तीन चर पाच और इधर से अभी यह दस फंदे तक छोड़ दिये जो लास्ट का दो फंदा ब्लू वाला बचा है वो इस में छोड़ेंगे यह आखरी का छटा फंदा हम यहां पर बढ़ा लेते हैं यह देखिए इस तरह से इस फंदे को फिर से जिस तरह पहले बनाएते हैं दो बार बिन लेंगे यहां पर एक फंदा यह बढ़ा लेंगे और फिर से जहां पर जो जैसा कलर है वैसे ही बिन यह देखिए बिनते वे यहां तक आ गए हैं अब यह जो यलो वाले फंदे हैं उन्हें बिनेंगे और धागा यहीं से उल्टे साइड में यह जो ब्लू कलर का है उसे छोड़ देए इस तरह से इधर में देखिए बारा फंदा छूट गया अब यहां पर यह जो यलो वाला ही फंदा बिनना है तो एक बार सिर्फ यहां पर इस तरह से से क्रोस करके अच्छे से धागे को खीच लेंगे और यहां से यलो वाले फंदे बिन करके एकदम उपर तक इसी तरह से जहां पर जैसा कलर रहे हैं बिन लेता है यहां तक कुछ देखे यहां पर आ गए हैं तो ये पाय-पाय वाले ढ़िसे इसकी साथ इस तरह से क्रोस कर देंगे देखी जैसे हम लोग उल्टे साइड में क्रोस करें तो यह इस तरह का कुछ दिख रहा है और सीधी साइड में देखिए कितने फिनिसिंग के साथ ही बन रही है इसलिए मैं बोली कि धागा को ओल्टे साइड में लेकर की क्रॉस करेगेगा इसे बिंते वे अंतक कर लेते हैं यह देखिए बिंते वे उपरी साइड में आ गए है एक बर फंदे देख लेते हैं कितने हैं उसे continue छोडते ही जाएगे इस येलो कलर में भी अब यहां से देखिए इस वाले फंदे को इस तरह से उठा लेंगे बाकी को इस तरह सिंपल उल्टा उल्टा भी नहीं बढ़ाएंगे ओल्टा ओल्टा बिंते हुए एक दम यहां तक जाएंगे yellow color वाले फंदे तक और यह जो 2 फंदा है इसे बिन बुने छोड़ देंगे तो इधर 12 फंदे छोड़ किया है और dio फंदा 14 फंदे तक छोड़ देंगे तो यहां तक कर लेते हैं यह रहे बिनते वे यहां पर आगए है वियलो कलर में यह दो फंदा बिन बुने छोड़ देते हैं पुद्ध है दागव ओप आप उटे साइड पूर्टे साइड में यहां पर गलर है वैसे ही बिनते वे एकड़म यहां तक बिन लेते हैं कि विव कि दिन दॉ ये रेखिए पिलिनेघ और इधर में फिर सीनबल बिनेंगे और इधर में फिर से जाके ये दो इतना कर लेते कि आगे बताते अगे कैसे करना यह देखिए सींपल बिंते वे यहां से भी पांच लाइन बना लिए हैं एक लाइन और यहां बनाना है जिस्से यह दो फंदर जो रहखे है वाँ फोट सपा टोड़े जिस तरह यて एक्षी का नब 는am बना लेते हैं ना बढ़ाना है नहीं घटाना है इस तरह से बिनते हो जाएंगे और यह जो दो फंदा रह गया है उसे छोड़ देंगे तो यहां तो की बिनेंगे यह देखिए बिनते हुए आगे इस तरफ यह परपल वाले फंदे को इस तरह से यहीं से मूड़ जाएंगे इस तरफ से परपल वाले फंदे ही बिनने है इसे बिनते हुए उपर तक कर लेते हैं आज गया है कि यह देखिए वे उपरे साइड में आ गया अब यहां पर देखिए यह चैलाइन इदिए जिए कंप्लीट हो गया है बीना बढ़ाए हुए अब जो यह शुरुवात में जो छे फंदे बढ़ाए थे अब यहां पर छे फंदे घटाएंगे और यहां जो और यहां से बागी परपल वाले फंदे बिनेगे अदमें है उट मी जाके फंदे दो फंदे बीना पूने चोड़ेंगे यह तक कर से घृत हो एं तक कर लेते हैं ये देखिए फरस ओपर साइड में पिर से यहां长 पर दो फंदे करेंगे और फिर सी ए दो फंदा दना बीना बोने छोड़ेंगे जैसे इस लाइन में घटाएं वैसे और चार लाइन करेंगे ऐसा बना लीघ ऍहें और चाला इन इस तरह से बना लेते हैं तो देखिए फ्रेंग्स घटाते हुए अभी यहां पर पाच फंदा घटा चुके हैं यह एक दो तीन चार पाच यह छटा फंदा यहां पर घटाना है और इस तरह से परपर वाले दो-दो फंदे करकिए दस फंदे तक छोड़े अब टाश्ट फंदा यह देखिए घटा लेंगे इस तरह से दो फंदा का एक कर देंगे अब यही से यह जहां पर जैसा कलर है वैसे ही बिन लेंगे तो इसमें भी इनसे इस च्पालर ऐ сделать बेंगे इसके चटे लाइन में इस एकदम यहां तक बिन लेते हैं यह देखिए बिनते वे यहां आंत में आ गया है इसे भी बिन लेते हैं इक लस्ट को अब फिर से बाकी सब को यहां से बिनते वे एकदम उपर तक कर लेते हैं है अधिर से यहां यहां पर यह जिस तरह नहीं अगर एक फंद में और यह बढ़ाने के ऐसे हैं इसथ चोड़ेंगे उर्परबधे और बढ़ा करना करें 20uğ में शामार को होगा उसे घटा देंगे और इसमें से दो-दो-फंदा करकर छोड़ेंगे लाश्ट वाला पान ज Prienedig तो एक लाइन इस तरह से बिननेगे इसी तरह सिसके सारे करेंजेंगे जैसा कि यह किया क div i वैसे ही इसे complete कर लेंगे तो देखे फ्रेंज जब यह इस तरह से complete हो जाएगा तो अंत में सारे फंदों को बंद कर लेंगे तो जहां पर जो जैसा color है वैसे ही इसे बंद कर लेते हैं यह देखे इस तरह से दो फंदे को साथ मिले करके बिन देंगे और फिर जो फंदा आएगा उसे इसी काटे पर कर देंगे फिर से दो फंदा साथ में लेके बिन देंगे इस तरह से सारे ही को ही बंद कर लेंगे जहां पर जो जैसा कलर है वैसे ही बंद करेंगे इसे सारा बंद कर लेते हैं जब इस तरह से सारे फंद इसके बंद कर लेंगे तो इसा है यहाँ कि पर यहां से इसे इसलाई कर लेंगे